नहीं है प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत हैं मैं हूँ आपके साथ शिक हमेर उत्रा पूर्व प्रधान मंत्री अटेल बिहारी बाचपई की आज पुन्यति थी है इस दोरान राश्रपती द्रौपदी मुर्मो प्रधान मंत्री नरीद्र मोधी समेत कई नेताओं ने उन्हें आटेल बिहारी बाचपई के इसमारक सदैव आटेल पर पुष्पांजली अर्पित की देखे हमारी ये रपोर्ट कविताय भी थी मशूर। जनसंग के संस्थापकों में से एक थे अटेल जी। कई नेताओं के साथ मिलकर उन्होंने लरी थी आजादी की लराई। 16 ओगस्ट 2018 को हुआ था अटेल जी का निधन। हार नहीं मानूंगा, रार नहीं ठानूंगा। पूर्फ प्रधान मंत्री अटल भिहारी वाजपय की ये मशूर कविता आज भी लोगों की जुबान पर रहती है। BJP के फाउंडर मेंबर के साथ अटल भिहारी वाजपय एक शांदार कवी भी थे और उनकी कई कविताय मशूर हुई। वो हमेशा अपने भाशनों में अपनी कविताय सुनाय करते थे। जी हाँ, आज पूर्फ प्रधान मंत्री अटल भिहारी वाजपय की चौथी पुन्यति थी है। उनकी पुन्यति थी पर राश्रपती द्रौपती मुर्मू, पीए मोधी सहित तमाम नेताओं ने श्रधान जली अर्वित की। और 25 दिसंबर 1924 को मध्य प्रदेश के ग्वॉलियर में जन्मे वाजपय आज के ही दिन साल 2018 में हमें छोर कर चले गए। पूरा देश भारत रत्न अटल भिहारी वाजपय की पुन्यतिधी पर उन्हें याद कर रहा है। अटल जी की ऐसी शक्सियत थी, जिनसे अपने तो प्यार करते ही थे, उनके विरोधी भी उनके मुरीद हैं। उन्हें राजनीती की अजार्च शत्रू कहा जाता था। अटल जी ऐसी नेता थे जिन्हें अपनी हार का भी कभी दुख नहीं हुआ। वो अपनी हार पर भी हसने लगे थे। जानिये पूर्व प्रधान मंत्री अटल बिहारी वाजपै से जुरा ये अनोखा किस्सा। अटल बिहारी वाजपै भारत के पूर्व प्रधान मंत्री थे। वो तीन बार देश के प्रधान मंत्री बने, वो हिंदी कवी, पत्रकार और कुशल वक्ता भी थे। वाजपय एक ऐसे नेता थे जिने हर राजनीतिक दल मानता था अटल बिहारी वाजपय का जन्म मध्य प्रदेश के ग्वालियर में हुआ था उनके पिता ग्वालियर में शिक्षक थे शिंदे की छावनी में 25 दिसंबर 1924 को वाजपय जन्में थे उनके पिता का नाम कृष्ण बिहारी वाजपय था जो कि उत्तर प्रदेश की आगरा जिले के मूल निवासी थे दरसल अटल बिहारी वाजपय जन्संग के संस्थापकों में से एक थे वो 1968 से 1973 तक जन्संग राश्ट्रे अधक्ष भी रहे 1952 में वो पहली बार लोक सभा चुनाव लए लेकिन हार गए इसके बाद उन्होंने 1957 में यूपी के बल्रामपुर सीट से बतौर जन्संग प्रत्याशी जीत हासल की 1967 से 1977 तक जन्ता पार्टी की स्थापना के बाद वो 20 साल तक लगातार संसदिये दल के नेता रहे मुरार जी देशाई की सरकार में 1977 से 1989 तक विदेश मंत्री रहे और विदेश में भारत के साथ ही अटल जी ने हिंदी की अच्छी च्षवी बनाए मगर 1980 में जन्ता पार्टी से असंतुष्ट हो गए और भारतिय जन्ता पार्टी की स्थापना में मदद की इसके बाद 6 एपरिल 1980 को बनी भारतिय जन्ता पार्टी के अध्यक्ष भी बनी वो दो बार राजसभा के लिए चुने गए तो वही 1996 में पहली बार देश के प्रधान मंत्री बने लेकिन संख्याबल नहीं होने के चलते महस 13 दिन में उनकी सरकार 1996 में गिर गए वो 1998 में दोबारा पीम बने लेकिन 13 महीने बाद 1999 की शिरुवात में उनकी नेत्रत्व वाली सरकार दोबारा गिर गए 1999 में ही उनके नेत्रत्व में 13 दलों की गटबंदन सरकार बनी जिसने सफलता पूर्वक पात साल का कारेकाल पूरा किया जो अपना कारेकाल पूरा करने वाली पहली गैर कॉंग्रिसी सरकार थी प्रधान मंत्री के रूप में वाजपय जी ने कई बरे काम किये 11 और 13 मैं 1998 को पूखरन में पाच भूमी गत परमानु परिक्षन विस्फोड करके भारत को परमानु शक्ती संपन्न देश घोशित किया था उन्होंने पाच से संबंध सुधार्णी के उदेश से 19 फरवरी 1999 को सदाय सरहद नाम से दिल्ली से लाहौर तक बस सेवा शडू की थी साल 1990 में अटल सरकार के कार्याले में कारगिल युद्ध में पाच के अवैद कबजे से भारत भूमी को छुराय गया सुधनिम चतुरभुज परियोजना जिसने भारत के चारो कोनों दिल्ली, मुंबई, कॉलकता और चैन्ने को सरक मार्ग से जोरा इसकी शिडवात वाजपय के कारेकाल में हुई ब्रिटिश शासन का विरोध करने के चलते वाजपय को किशोरा वस्था में कुछ समय के लिए जेल भेजा गया राश्ट्री सोय सेवक, संग और जन संग से जुड़ने से पहले वाजपय कुछ समय तक साम्यवाद के संपर्क में भी आये बाद में दक्षिन पंथी संगठनों से जुराव हो गया अगर हम वाजपय जी को मिले पुरसकारों की बात करें तो 1992 में पद्म विभूशन और 1993 में कानपुर विश्व विद्याले से डीलिट की उपाधी मिली थी 1994 में वाजपय को लोक मान्य तिलक्स पुरसकार तो 1994 में स्ट्रेश्ट सांसत पुरसकार और भारत रत्न पंडित गोविंद वलब पंथ पुरसकार से नवाजा गया 2015 में मध्यप्रदेश भोज मुक्त विश्व विद्याले जियालाल बैर्वा देविली से डेलिट की उपाधी मिली और बांगलदेश सरकार की तरफ से Friends of Bangladesh Liberation War Award भारत सरकार की ओर से देश के सबसे बड़े पुरसकार भारत रत्न से सम्मानित किया गया अटल भिहारी वाजपे को साल 2009 में एक दौरा परा था इसके बाद वो बोलने में काफी हद तक अक्षम हो गये थे 11 जून 2018 में किड़नी में संग्रमन और कुछ अन्य स्वास समस्याओं की वज़े से उन्हें अखिल भारतिय आयूर विज्ञान संस्थान एम्स में भरती कराया गया था जहां 16 ओगस 2018 को उनकी मृत्य हो गए पूरा देश उनको आज उनकी पुन्य दिधी पर उनको नमन कर रहा है ब्यूर रिपोर्ट प्राइम टीवी आज पूर प्रधान मंत्री एटल बिहारी बाचपई की पुन्य तितिय और इस सफसर पर सभी उनके जो कविया थी उन्हें याद किया जा रहा है उन्होंने किस तरह से अपना जीवन देश के लिए समर्पित कर दिया एक सफल राजनेता के रूप में जो उनकी छवी रहिया सभी उसे याद कर रहे हैं और उन्हें शुरधान जली दे रहे हैं फुलहाल हमारी इस खास रिपोर्ट में इतना ही देश दुनिया की तमाम खवरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी